हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल student point VD में। दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ hp tet jbt जो का होता है उसका जो स्पेशल पेपर जो कंडक्ट कराया गया था एचपी बॉस के द्वारा, उसके 30 क्वेश्चन मैथ्स के। ये 30 क्वेश्चन मैथ्स के हम फुली सॉल्व करेंगे, समझाएंगे आपको। और इससे पहले मैं एक वीडियो ला चुका हूँ मैथ्स SECTION की, hp tet jbt वाले MATHS SECTION की 30 क्वेश्चन कराए थे मैंने उसमें, नवंबर वाले जो 2023 नवंबर का पेपर था उसकी प्लेलिस्ट बन चुकी है, वहाँ जाके आप उसे भी देख सकते हैं। और अगर आपका इस पर रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं आपको इसका कंटेंट पोर्शन भी लाऊंगा बिल्कुल मुफ्त में। पूरा मैथ का जो मैथ का जो कंटेंट पोर्शन, जिनको मैथ में दिक्कत है उनके लिए, उसमें मैं इस कंटेंट पोर्शन को इस तरह से लाऊंगा कि पहले मैं आपको कंटेंट पढ़ाऊंगा, जो भी इसका सिलेबस है, जो भी जैसे नंबर सिस्टम है तो पहले मैं आपको नंबर सिस्टम पढ़ाऊंगा, उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके लिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उसमें उसको सॉल्व कराऊंगा आपके साथ, और कुछ आपको एडिशनल क्वेश्चन जो आ सकते हैं पेपर में वो आपको करने को दूंगा। अगर आपका इस सीरीज में अच्छा रिस्पॉन्स आता है उसके बाद मैं वो content plus chapter wise content wise जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उसमें होंगे, पीडीएफ होगी, और उसमें कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी होंगे जो आ सकते हैं। चलो दोस्तों आगे चलते हैं, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, पहला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है which number is five minus under root three. तो फाइव को माइनस अंडर रूट थ्री कौन सा नंबर है? देखो दोस्तों, जो माइनस अंडर रूट थ्री है, जो अंडर रूट में नंबर होते हैं, जो परफेक्ट, अ, स्क्वायर रूट नहीं होते, जैसे कि 4 है तो ये तो परफेक्ट स्क्वायर रूट इसका करेंगे तो ये आ जाएगा 2। इसके अलावा जिनका परफेक्ट नहीं होता स्क्वायर रूट, जैसे 3 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, ऐसे नंबर क्या होते हैं, ये होते हैं इरेशनल नंबर, क्योंकि ये नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग होते हैं। और ये ऐसे नंबर क्या है, कभी रुकते नहीं है, तो इन्हें क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर बोलते हैं। ठीक है, जब किसी भी इरेशनल नंबर को किस, किसी भी नंबर से किसी भी इरेशनल नंबर को माइनस करेंगे तो नॉर्मल सी बात है वो भी क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। आगे बढ़े तो इसका आंसर है डी। अगला क्वेश्चन इन ये वाला देखिए क्वेश्चन है, इसमें रिमाइंडर बोला है, रिमाइंडर क्या होगा। अब इस तरह के क्वेश्चनों में मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, टू एक्स स्क्वायर लिखेंगे इस तरह से, थ्री एक्स प्लस वन, और तब क्या है इसको भाग करेंगे एक्स प्लस टू से दोस्तों, और तब इसे पूरा सॉल्व करेंगे। इस तरह से नहीं करेंगे, शॉर्टकट तरीका बताऊंगा आपको। अगर आपको इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप क्या करेंगे, जो आपका एक्स प्लस टू है इससे आपको भाग करना है, तो इसको इक्वल टू के इक्वल रखेंगे, x plus two equal to zero, और यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे माइनस टू। जो आपकी एक्स की वैल्यू माइनस टू आ गई दोस्तों, इसे भर देंगे आप इसमें, तो भरिए टू एक्स की जगह पुट कीजिए माइनस टू, माइनस टू की power two plus three minus two plus one. तो दोस्तों देखिए सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, चार प्लस तीन दूना छः प्लस एक। अब आप इसे सॉल्व करेंगे चार दूनी आठ, ये आ गया माइनस छः प्लस एक, क्योंकि जब माइनस माइनस होता है तो ये आ जाएगा दो प्लस एक तीन, क्या आएगा आठ को छः से माइनस करेंगे दो आएगा, प्लस एक कर देंगे तो तीन आ जाएगा, तो इसका आंसर आ जाएगा सी क्या तीन। इतना ईजी है बस। यहाँ से जो भी आपके पास जिससे भी भाग करना है एक्स प्लस टू है जैसे, उसको इक्वल टू के इक्वल रखेंगे, इक्वल टू जीरो के इक्वल रखेंगे और उससे क्या वहाँ से वैल्यू निकालेंगे एक्स की, और जो भी एक्स की वैल्यू आएगी उसे इसमें डाल देंगे, और जो भी आंसर आए, जो भी एक्स की वैल्यू आएगी, जो भी डाल के आएगा वो आपका आंसर आ जाएगा। जैसे इसमें आया तीन। इतना ईजी दोस्तों, इसे पूरा सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। उसके बाद आता है आपका एपी का क्वेश्चन आ गया अगला। क्या बोलते हैं क्वेश्चन में, दस सात चार, what will be the thirteenth term. बोला तीसरी टर्म कौन सी है। देखो एपी के आपको पहले फॉर्मूले याद रखने होंगे। जैसे एपी का एक फार्मूला होता है A N A plus N minus one D, ठीक है। ये ए एन क्या होता है, ए एन होता है लास्ट टर्म, जो भी इसमें लास्ट टर्म पूछी है, ठीक है। ए होता है आपके पास फर्स्ट टर्म, एन होता है नंबर ऑफ टर्म, ठीक है, एन होता है नंबर ऑफ टर्म और डी होता है डिफरेंस बिटवीन टू टर्म्स, ठीक है। तो बात करें इसमें, इस क्वेश्चन में, तो इसमें जो ए है, ठीक है, फर्स्ट टर्म क्या है, ए होता है फर्स्ट टर्म, वो है दस, ठीक है। डिफरेंस कितना है डी, सेकंड टर्म सात है, फर्स्ट टर्म दस है, सात माइनस दस क्या हो गया, सात माइनस दस कितना आ जाता है, माइनस तीन, ठीक है। डिफरेंस इन दोनों का डिफरेंस करेंगे सात माइनस दस तीन, और उसके बाद आ जाता है आपका ए एन आपको निकालना है, थर्टीन टर्म बोला है, नंबर ऑफ टर्म कितनी है तीस एन, क्योंकि तीस टर्म है इस पूरी सीरीज में तो नंबर ऑफ टर्म होगी तीस, ठीक है। और ए एन हमारे को निकालना है इसमें, मतलब लास्ट टर्म बोली है, जो लास्ट टर्म क्या है, तीसवीं लास्ट टर्म है, तो उसका मान क्या होगा वो मान को निकालने को बोला है। तो ए एन तो हमें निकालना है, ए आपके पास क्या आ गया दस प्लस एन क्या है आपके पास तीस, एन की जगह तीस डाला, तीस माइनस वन हो गया ट्वेंटी नाइन, डिफरेंस कितना है इसका माइनस तीन, माइनस तीन, तो आपका आंसर आ गया A N is equal to ten plus जमा माइनस माइनस और ट्वेंटी नाइन को थ्री से इंटू करेंगे तो क्या जाएगा सताईस सात, यहाँ तीन बज के तीन दूना छः सात आठ नौ, ये आ गया आपके पास एटी सेवन, ठीक है। देखिए ट्वेंटी नाइन को आप कैसे, क्या था हमारे पास ten minus ten plus twenty nine into three, इस तरीके से था, ठीक है। ट्वेंटी नाइन को थ्री से करेंगे तो नौ तीन सताईस सात दो आ गया, तीन दूना छः सात आठ, एटी सेवन आ गया। तो टेन माइनस एटी सेवन ये आ गया आपका सेवेंटी सेवन। इसका आंसर होगा आपका minus seventy seven. A N की वैल्यू लास्ट टर्म आ गया आपका माइनस माइनस सेवेंटी सेवन, इसका आंसर हो गया बी। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। अगर आपका रिस्पॉन्स इसमें अच्छा रहा तो मैं इसका कंटेंट पोर्शन पूरा फ्री में लाऊंगा आपके लिए, अगर आपका इसका रिस्पॉन्स इस सीरीज में अच्छा रहा। 94 क्वेश्चन देखते हैं, 94 क्वेश्चन। और अगर आपको चाहिए इसका कंटेंट पोर्शन तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। जितने ज़्यादा कमेंट होंगे उतने चांसेस होंगे कि मैं आपके लिए बिल्कुल फ्री में सीरीज़ लाऊं, कंटेंट पोर्शन लाऊं, पूरा आपका थ्योरी पोर्शन लाऊं, और उसके साथ थ्योरी पोर्शन के साथ उसमें ऐड करूंगा previous year question भी, सारे के सारे जो चैप्टर से आए हैं, और उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी जो आ सकते हैं। ठीक है, चलो दोस्तों अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 94 क्वेश्चन, 94 क्वेश्चन क्या बोलता है, what is the value of side A B in the given figure. तो 94 क्वेश्चन है जो, देखो दोस्त 6 है इधर, 2.5 मीटर है, और ये देखो आपको दिख रहा है कि ये क्या है, एक राइट एंगल ट्राइंगल है, और राइट एंगल ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लग जाती है। ठीक है, और पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, पाइथागोरस थ्योरम होती है कि जो आपका लंब, कुछ हिंदी वाले होंगे तो मैं मिक्स पढ़ाऊंगा, ठीक है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आधार का वर्ग इक्वल टू कर्ण, कर्ण का स्क्वायर, ये होता है फॉर्मूला। और इंग्लिश में बोले तो परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर इक्वल टू हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि आप जो ये वाला साइड होती है इसका जो परपेंडिकुलर है, जो लंब है, इसका स्क्वायर करेंगे और आधार का स्क्वायर करेंगे, ठीक है, वो किसके बराबर होता है, वो इसके बराबर होता है। तो आपका इन दोनों का स्क्वायर करने पर ये आ जाता है। देखते हैं तो छः का स्क्वायर क्या होता है, छः का छः का छत्तीस, ठीक है, plus two point five, two point five का स्क्वायर क्या होता है, सिक्स पॉइंट टू फाइव। कैसे निकाला मैंने, पच्चीस का स्क्वायर होता है छः सौ पच्चीस, उसी तरह से एक, एक पॉइंट दशमलव लगा इसमें तो इसमें लगा दिया एक साइड दशमलव, सिक्स पॉइंट टू फाइव। इनको प्लस करेंगे तो ये आ गया आपके पास forty two point twenty five, क्या आ गया, forty two point twenty five आ गया, ठीक है। और देखो इसका क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का भी स्क्वायर होता है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, कर्ण, कर्ण निकालना है हमारे को और इसका स्क्वायर होता है, दोनों तरफ अंडर रूट लेंगे। आपको पता होना चाहिए कि स्क्वायर से अंडर रूट कट जाता है, तो आपके पास क्या बचता है, हाइपोटेन्यूज या कर्ण जो भी बोलते हैं आप इसे, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। और इसका जब आप करेंगे, इसका जब आप स्क्वायर रूट निकालेंगे तो वो आ जाएगा आपके पास six point five, six point five metre दोस्तों। तो आपका आंसर आ जाता है ए।
नाइन्टी फाइव तरफ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा है, what value of theta the value sine and cos theta will be equal. किसमें साइन थीटा और कॉस थीटा इक्वल होता है? तो दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि साइन थीटा और कॉस थीटा 45 डिग्री पर इक्वल होता है। कैसे? साइन कॉस, साइन जीरो तीस पैंतालीस, देखो जीरो पे तो साइन जीरो जीरो होता है, तीस पे एक बटा दो होता है और पैंतालीस पे एक बटा अंडर रूट टू होता है। उसी तरीके से यहाँ पर वन कॉस जीरो पे वन होता है, थ्री बाई टू होता है तीस पे और एक बटा अंडर रूट टू होता है पैंतालीस पे। तो साइन और कॉस पैंतालीस पे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। इसका आंसर होगा बी। याद करने का क्वेश्चन इसे याद कर लीजिए। आ जाता है tangent of the circle intersect in the how many points, कितने पॉइंट्स पे ये इंटरसेक्ट करता है सर्कल को टेंजेंट। देखो इस तरीके से एक सर्कल होता है और टेंजेंट होता है जो इसकी साइड को टच करे, और ये एक ही पॉइंट पर, एक, एक ही पॉइंट है जहाँ पर ये टच करता है, ठीक है। और जब ये दो ऐसे इस तरह से हम लिखा होता है बोलता है सीकेंट, ये टू पॉइंट पे सीकेंट काटता है इसे, ठीक है। तो ये टेंजेंट है, तो ये, इसका आंसर होगा वन सी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, a cost of fencing a circular field at the rate of twenty four per metre is five two eight zero, the field is to be, to be ploughed at the rate of zero point five zero per metre square, what is the total cost of ploughing the field. ठीक है, ये क्या पूछ रहा है, टोटल कॉस्ट पूछ रहा है प्लाउंड करने की, फील्ड को प्लाउंड करने की। प्लाउंड होता है जोतना, तो एक cost of fencing a circular field is the rate of twenty four रुपये per metre is two five two eight zero. ठीक है, मतलब एक मीटर के जब फेंसिंग कर रहे हैं तो ट्वेंटी फोर रुपीज़ लग रहे हैं, और हमारे को उसकी पूरी फील्ड की फेंसिंग करने पर पाँच हज़ार दो सौ अस्सी रुपये लगे। ठीक है, तो बताइए कि फील्ड को जोतने में, उस सर्कुलर फील्ड को जोतने में कितने पैसे लगेंगे अगर उसका पर मीटर स्क्वायर zero point five zero लग रहा है, ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों पहले बात, जो आपका पहला जो क्वेश्चन है इसे पढ़िए, चौबीस रुपये पर मीटर है फेंसिंग करने की, फाइव पाँच हज़ार दो सौ अस्सी रुपये लगे उसमें पूरे। तो आप जब पाँच हज़ार दो सौ अस्सी को डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी फोर से, तब आपको क्या पास आ जाएगा, पूरा उस सर्कुलर जो सर्कल का जो है, सरकमफ्रेंस आ जाएगा, जो पैरामीटर बोलते हैं आप, या सरकमफ्रेंस आ जाएगा। ठीक है, जब आप फाइव टू एट ज़ीरो को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आएगा, दो सौ बीस। क्या आएगा, दो सौ बीस। तो मतलब क्या है, उस सर्कुलर फील्ड का जो पैरामीटर या सरकमफ्रेंस है वो दो सौ बीस है, दो सौ बीस है, दो सौ बीस मीटर है। इतना समझ आ गया, ठीक है।
तो अब हमारे को क्या निकालना है, नीचे वाले के लिए पहले हमारे को आर निकालना पड़ेगा। अगर हमारे को उसका सर एरिया निकालना है नीचे वाले से, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, 220 मीटर हमारे पास पैरामीटर आ गया और सर्कमफ्रेंस आ गया। और सर्कल का सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है, two pi r, two pi r equal to क्या है इसका सर्कमफ्रेंस, 220। अब आप क्या यहाँ से आर को इधर रखो, रेडियस निकाल दो, 220 डिवाइड में टू इंटू पाई, इस तरीके से। जब आप पाई को, पाई को खोलोगे, आर 220 डिवाइड बाय टू इंटू बाईस, ये ऊपर सात ऊपर चले जाएगा इस तरीके से, तो आ जाएगा दो एकम दो, एक सौ दस, ठीक है। और बाईस जो है, बाईस पाँचे एक सौ दस होते हैं, तो ये आ जाएगा पाँच सात पैंतीस, तो आर आ गया आपके पास पैंतीस। जो आपका रेडियस आ गया आपके पास आ गया थर्टी फाइव, ठीक है, थर्टी फाइव। अब हमारे पास रेडियस तो आ गया थर्टी फाइव जो हमारे को चाहिए था यहाँ से पहले वाला से। अब दूसरा SECTION पढ़ो, the field is to be ploughed at the rate of zero point five zero per metre square, what is the total cost of ploughed, ploughed the field. कि उस पूरी को जोतने में, जो फील्ड है आपका, जो खेत है आपका, उसको जोतने में, ठीक है, टोटल कॉस्ट कितनी आएगी ये पूछ रहे हैं। हमारे को आर पता चल गया, हमें आर पता चल गया। अब हम इस आर से निकाल देंगे उस खेत का पहले एरिया, खेत का क्या निकाल देंगे, एरिया। और एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, सर्कल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, pi r square, pi r square, ठीक है। बाईस बटे सात, आर आ गया आपके पास पैंतीस, तो पैंतीस बटे गुणा पैंतीस, दो बार है क्योंकि आर है दो बार है, पाँच सात पाँच पैंतीस, पाँच आ गया, ठीक है। तो हमारे पास जो एरिया आ गया, ठीक है, जो हमारे पास एरिया आ गया वो आ गया हमारे पास बाईस इंटू पाँच इंटू पैंतीस, अभी हमने गुणा नहीं किया ऐसे, ये आ गया एरिया, ठीक है। और इस एरिया में कितने रुपए लग रहे हैं, कितने रुपए लग रहे हैं, zero point five zero पर मीटर स्क्वायर। तो इस एरिया पे गुणा कर दो, इसे जीरो पॉइंट फाइव जीरो को गुणा कर दो, तो पचास, इसको खोल के लिख दो पचास बटे सौ, इस तरीके से, ठीक है। तो मतलब क्या है, ये एक बटा दो आ गया, ये एक बटा दो इस तरीके से। तो दो को काट दो इससे, ग्यारह से ग्यारह, तो क्या बच गया हमारे पास, ग्यारह पाँच और पैंतीस, क्या बच गया, ग्यारह इंटू पाँच इंटू पैंतीस, इनको गुना करो, ग्यारह पाँच पचपन, पचपन इंटू पैंतीस, तो गुना कर देने पचपन इंटू पैंतीस, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच दो, पाँच पाँच पच्चीस, छब्बीस, सताईस, गुना कर देंगे पाँच तीन पंद्रह, पाँच एक, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, तो आ गया पाँच, पाँच और पाँच दस और दो बारह, दो एक आठ और एक नौ एक, उन्नीस सौ पच्चीस। क्या आ गया आपके पास दोस्तों, कितने रुपये का आ गया, उन्नीस सौ पच्चीस। आपका है ए आंसर। मैं एक बार फिर से समझा दूं, पहले आपको दिया है कि एक कॉस्ट, फेंसिंग की कॉस्ट आती है, एक फील्ड है उस, उसकी फेंसिंग करने की कॉस्ट आती है कितनी, पच्चीस रुपये, चौबीस रुपये पर मीटर के हिसाब से पाँच हज़ार दो सौ अस्सी। हमें पता है कि जब हम, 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 हमें पता है कि अगर चौबीस रुपये एक मीटर की है तो जो वैल्यू होगी हम एक्स उसको गुणा कर देंगे, जितना उस खेत की पैरामीटर होगा, जितना उस खेत का पैरामीटर होगा उसको हम चौबीस से गुणा कर देंगे और वो कितने के बराबर आ जाएगा, जितना पैसे थे, जितने रुपए की वो फेंसिंग हुई। जब आप इसको एक्स को इधर रखेंगे पाँच पाँच दो एट जीरो डिवाइड बाय चौबीस, तो कितना जो एरिया होगा वो आ जाएगा, एरिया आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स क्या है एरिया, तो काटोगे तो एरिया आ जाएगा आपके पास दो सौ बीस एक्स, ठीक है। इस तरीके से हमने यहाँ एरिया निकाला, एरिया मतलब पैरामीटर निकाला, और जब हमें पता लग गया कि पैरामीटर दो सौ बीस है तो हमने क्या है सर्कल का पैरामीटर का फार्मूला जो होता है टू पाई आर, उसको इस पैरामीटर के इक्वल रख दिया, वहाँ से हमने आर की वैल्यू निकाल दी जो हमारे पास पैंतीस आई। और उसके बाद जो सर्कल, अब हमने क्या बोला कि जोतने उस, उसी, उसी बाउंड्री को, जो बाउंड्री हमने निकाली उसी के, उसी खेत को जोतने में कितना आएगा। अब जोतेंगे तो उसके अंदर से जाएंगे, पूरा एरिया चाहिए हमें, तो हमने आर निकाल दिया, वहाँ से हमने क्या किया पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला निकाल दिया एरिया का, सर्कल के एरिया का, वहाँ से हमने क्या एरिया निकाल दिया, एरिया जो आया उससे किस एरिया से गुना कर दिया हमने, जितना एरिया था उसको गुना कर दिया, जितना रुपया पर मीटर हमें वो एरिया की जोताई जोतना का खर्चा पड़ रहा था, जीरो पॉइंट पचास पैसे, जीरो पॉइंट पचास पर मीटर पड़ रहा था, रुपया पड़ रहा था। तो इसको गुना किया दोनों को और हमारे पास आ गया उन्नीस सौ पच्चीस। इतना सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, ये आंसर है इसका। अठानवे question, a copper rod of diameter one centimetre and length eight centimetre is drawn into wire of length अठारह centimetre uniform thickness, what will be the thickness of the wire. देखो दोस्तों क्वेश्चन है कि एक कॉपर की रॉड है, ठीक है, जिसका डायमीटर वन सेंटीमीटर है और लेंथ है आठ सेंटीमीटर। देखो इस तरीके से कोई ये कॉपर की वायर है, ठीक है, मान लो इस तरीके से कॉपर की वायर लंबाई में होती है ना कॉपर की वायर, कुछ डायमीटर भी होता है उसका, मोटाई भी होती है और कुछ लेंथ भी होती है। मान लो बोल, इन्होंने बोला है कि इस डायमीटर, इस कॉपर की वायर का जो डायमीटर है, मतलब यहाँ से लेके, मैं आपको दूसरे रंग से बताता हूँ दोस्तों, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो है इसका जो पूरा डायमीटर है वो है वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर, ठीक है। और जो आपकी इसकी लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक की जो पूरी इसकी लंबाई है इस वायर की, वो है आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर। तो ये पूछ रहे हैं कि इस वायर को अच्छा, ये पूछ रहे हैं कि जब 8 centimetre drawn into wire of length 18 metre of uniform thickness, ठीक है, what will be the thickness of the wire. फिर जब हम इसी वायर को हम क्या करते हैं, मेल्ट करते हैं, मान लो हमने ये वायर मेल्ट कर दी और हमने इसकी लेंथ कर दी अठारह मीटर, अठारह मीटर लेंथ कर दी हमने इसकी वायर की, ठीक है, अठारह मीटर क्या कर दिया हमने इसकी लेंथ कर दी। तो ये पूछ रहे हैं कि इसकी मोटाई कितनी रह गई। तब जब अठारह मीटर आपने लेंथ कर दी तो मोटाई, जब लेंथ बढ़ा दी तो मोटाई तो कम होगी होगी इसकी, तो वो निकालने को बोल रहे हैं ये, ठीक है। तो कैसे करेंगे ये समझ, समझने की कोशिश कीजिए, फील लीजिए क्वेश्चन की। अब पहले निकालना पड़ेगा। और एक ये जो कॉपर वायर है ये किस शेप में है, सिलेंड्रिकल शेप में। देखो मैंने बनाया था अभी, इस तरीके से ही होती है कुछ कुछ, तो ये सिलेंड्रिकल शेप में होती है। और आपको पहले सिलेंडर, सिलेंडर का वॉल्यूम पता होना चाहिए, वॉल्यूम का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो सिलेंडर का वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वेयर एच, ठीक है। जब आपको ये पता लग गया पाई आर स्क्वेयर एच, तो बाईस बटा सात, यहाँ से आप इसका क्या वॉल्यूम निकाल दोगे। आर क्या है आपका, रेडियस क्या है, हाफ, क्योंकि एक सेंटीमीटर तो डायमीटर था और डायमीटर का आधा, जो डायमीटर का आधा हो जाता है आपके पास, उसको दो से डिवाइड कर देंगे तो आपका रेडियस आ जाता है आर, तो हाफ इंटू हाफ, ठीक है, इंटू एच, एच है हाइट, क्या है लेंथ आठ मीटर, ठीक है। यहाँ दो से इसको ग्यारह को गुना कर देंगे, बाईस को आ गया ग्यारह, और इसको कर दिया चार से, तो आपके पास बच गया ग्यारह चौके चौंतालीस, चौंतालीस बटे सात आपके पास आ गया वॉल्यूम, चौंतालीस बटे सात सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम आ गया आपके पास। क्या आ गया, वॉल्यूम आ गया इस वायर की। अब अगर हम इसे पिघालेंगे तो वॉल्यूम तो इसका तब भी सेम रहेगा, इसे मेल्ट करने पे भी दोस्तों वॉल्यूम तो इसका वो भी सेम ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि मेल्ट तो आपने उसी वायर को मेल्ट करके दूसरे, दूसरी वायर में मोटाई इसकी लेंथ बढ़ा दी, सिर्फ वायर तो वही थी, उसमें, उसमें जो मटेरियल था वो तो उतना ही था, ठीक है, तो वॉल्यूम तो उसका भी सेम रहेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम फिर से पाई, देखो चौंतालीस बटा सात आया ना, अब हम क्या करेंगे पाई आर स्क्वेयर एच, दूसरी वायर का जो हम कैसे निकालेंगे, देखो बाईस आर स्क्वेयर एच, वॉल्यूम का फॉर्मूला, फिर से हम सिलेंडर के वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाएंगे, बेलन के, अ, आयत का फॉर्मूला लगाएंगे, और ये कितने इक्वल टू किसके बराबर हो गया, ये किसके बराबर हो गया चौंतालीस बटे सात, चौंतालीस बटे सात। परंतु जो हमने अब, जो हमने मेल्ट करके जो अब दोस्तों मेल्ट करके जो हमने, एक मिनट दोस्तों, जो मेल्ट करके हमने बाईस बटा बाईस की वैल्यू बाई, बाईस बटा सात डाल देंगे। आर क्या होता है, अब हमने रेडियस तो इसका निकालना है, बोल रहे हैं thickness of the wire, radius तो मैं, थिकनेस तो हमें पता ही नहीं इसकी, आर स्क्वेयर, ठीक है, एच, एच क्या है हमारे पास इसकी, जब हमने मेल्ट कर दी और दूसरी वायर बनाई उसका एच क्या है हमारे पास, उसका एच है हमारे पास अठारह, अठारह, ठीक है, उसका एच क्या है हमारे पास अठारह मीटर। अब मीटर अठारह मीटर है और मीटर को अगर हमारे को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि अभी तक सब कुछ सेंटीमीटर में ही चला है, तो मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो तो इसको गुणा कर दो सौ से, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा सेंटीमीटर में अठारह सौ बन जाएगा, ठीक है, तो ये बन गया अठारह सौ।
एच। और ये किसके इक्वल है, वॉल्यूम तो सेम ही रहेगा, पहले से हमने वॉल्यूम निकाल दिया है, मेल्ट किया हमने, दूसरी शेप में बदला है, बाकी वॉल्यूम तो वही रहेगा उस मटेरियल का। अब देखो दोस्तों यहाँ से क्या करोगे आप, आर स्क्वायर इधर ही रहने दो, बाईस बटे सात, इसको इस वाले को टर्म को परे ले जाओ, किसको, इस वाले को परे ले जाओ, तो इक्वल टू के परे चल जाएगा तो बन जाएगा सात बटा बाईस, ठीक है, और ये गुणा में है तो ये भाग में चल जाएगा अठारह सौ, ठीक है। तो कैसा जाएगा ये, हाँ दोस्तों, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, जो हमने पीछे लिखा था, आर स्क्वायर बाईस बटे सात, सात बटे बाईस, चौंतालीस बटा सात इंटू सात बटा बाईस इंटू एक बटा अठारह, और इसको गुणा किया था अठारह सौ था ना, सौ से, ठीक है। देखो बाईस से इसको काटेंगे तो ये दो आ जाएगा, सात से इसको काटेंगे, दो से इसको काटेंगे तो आ गया दो नौ दूनी अठारह नौ, तो क्या आ जाएगा आपका R square is equal to एक बटा नौ सौ। देखो आप अब यहाँ दोनों तरफ अंडर रूट लोगे, अंडर रूट लोगे, इस स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा, मैंने बताया आपको आर, ये आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका एक बटा तीस, क्योंकि नौ सौ का अन-, अंडर रूट होता है, अन-, अ, क्यू अंडर रूट होता है तीस, ठीक है, तीस का स्क्वायर होता है नौ सौ, तो ये आ गया तीस। देखिए ये आ गया आपके पास आर, क्या आ गया आर, रेडियस आ गया एक बटा तीस, रेडियस से क्या आ गया आपके पास एक बटा तीस। पर दोस्तों हमारे पास क्या बोला, what will be the thickness of the wire. अब कोई वायर इस तरीके से मैंने बोला था आपको, ठीक है, ये इसकी लेंथ है, ये इसका आर है, और थिकनेस क्या होगी पूरी, थिकनेस आपकी कितनी होगी, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी में थिकनेस होता है, पर आपकी आर रेडियस तो आर है, तो उसको दो से गुणा करना पड़ेगा, दो से गुणा करना पड़ेगा तो आपका पूरी थिकनेस आ जाएगी। तो इसको दो से गुणा कर दो आर को, दो गुणा एक बटा तीस, तो इसको काट दो, ये आ गया पंद्रह, तो आ गया एक बटा पंद्रह। क्या आ गया पास रेडियस, अब आपके पास थिकनेस क्या आ गई, थिकनेस कितनी आ गई डी, डी कितना आ गया थिकनेस, ये आ गया एक बटा पंद्रह, तो इसका आंसर है एक बटा पंद्रह डी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 99। देखो क्वेश्चन क्या है, volume of frustum is calculated by the formula choose correct. शंकु के छीनक का आयतन निकालने के लिए कौन सा सूत्र सही है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा आपका सी, ये वाला फॉर्मूला। ये फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा आपको। Volume of the frustum is the calculated by the formula choose correct, या शंकु के छीनक का क्षेत्रफल, छीनक का आयतन निकालने का फॉर्मूला, वॉल्यूम निकालने का, तो ये होगा सी। अगला क्वेश्चन, Let x one x two और एक्स एन तक लिया इन्होंने, are observation which with respective frequency F one F two F N then what is. यदि प्रेक्षणों में X one X two X N की बारंबारता F one F two F N क्रमशः है तो ये जो फार्मूला दिया है ये किसका फार्मूला है? दोस्तों ये फार्मूले होते हैं मीन मोड मीडियन के, अलग अलग फार्मूले होते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आपको आगे भी नहीं आया, कहीं पीछे भी नहीं आया, ये इसी पेपर में I think special TET था, स्पेशल कराया गया था तो उन्होंने कुछ भी डाल दिया थोड़ा आपको उलझाने के लिए। एक, एक दो क्वेश्चन है ऐसे जो थोड़े टफ से लग रहे हैं, जो मतलब थोड़े हायर है, बाकी कोई क्वेश्चन नहीं है ऐसा, क्योंकि ये फार्मूला एट तक बेसिकली होता नहीं है और जेबीटी के लिए I think eight तक का सिलेबस इनफ होता है, परंतु इन्होंने दे दिया है। तो मैं इसको आपका आंसर बता दूं, आप इसे याद कर लीजिएगा, कभी आएगा तो इसका आंसर है ए, मीन का फार्मूला है। ठीक है दोस्तों, किसका फार्मूला है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए किसका फार्मूला है, मीन का फार्मूला है। आगे चले, आवाज आता है आपका प्रोबेबिलिटी का question. A box contain 3 blue, 2 white and 4 red marble. If the marble is drawn at a random from the box, what the probability that it will be red? देखो एक बोला है कि एक बक्से में 3 नीले, 2 सफ़ेद और 4 लाल कंच-, कंचे हैं। यदि बक्से में से एक कंचा निकाल दिया जाए, ठीक है, तो इसमें की क्या प्रायिकता होगी? प्रायिकता पूछी है आपको, प्रायिकता पता है दोस्तों, आपको प्रायिकता पता है, संभव परिणाम बटा कुल परिणाम, ठीक है, कि कितने आपके आउटकम हो सकते हैं, ठीक है, और उसके टोटल आउट, टोटल कितने हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास पहले मार-, पहले आप मार्बल गिनिए कि कितने हैं, 3 ब्लू है, 2 वाइट है, 4 रेड है, तो इनको प्लस करो, 3 प्लस 2 प्लस 4 क्या जाएगा आपके पास, 8 2 9, टोटल 9 मार्बल है, ठीक है। टोटल परिणाम कितने हैं, टोटल जो, अ, कुल परिणाम कितने हैं, 9 लिख देना। संभव परिणाम, अब क्या पूछा उन्होंने, किसकी प्रोबेबिलिटी पूछी है आपको, रेड निकालने की, किसकी पूछी है, किसकी प्रायिकता पूछी है, लाल कंचों की। तो लाल कंचे कितने हैं, 4, संभव परिणाम कितने हैं, 4, तो 4, 4 बटा 9, ये आपका आंसर हो जाएगा। संभव परिणाम बटा कुल, संभव परिणाम तो उतने हो सकते हैं जितने रेड कंचे हैं, वही संभव हो सकते हैं, जो रेड कंचे जितने होंगे उतनी बार रेड कंचे आ सकते हैं। तो 4 है रेड कंचे, टोटल कंचे कितने हैं, 9 है, ठीक है, तो 4 बटा 9, सिंपल सा था, इसका आंसर है डी। आगे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, 102 question. A number which can be written the form of p by q where p and q integer q not equal to 0। देखो ऐसा कोई भी नंबर जिसको p by q की फॉर्म में लिखा जा सकता है, ठीक है, और जिसमें q is equal to 0 होता, not equal to 0 होता है, वो होता है आपका रैशनल नंबर, ठीक है। और अगर इसकी जगह ऐसा होता है ए ए बाय बी की फॉर्म में लिखा जा सकता है और b is not equal to zero, ठीक है, और ए ए और बी क्या है, whole number, A and B क्या है, जहाँ पी एंड क्यू है ना, ये अगर यहाँ होल नंबर होता तो ए हो जाता आपका फ्रैक्शन, ठीक है, फ्रैक्शन। फ्रैक्शन और रैशनल में यही फ़र्क है कि फ्रैक्शन होते हैं वो होल नंबर, ए और बी की जगह होल नंबर डलते हैं, मतलब zero one two three four five, negative number नहीं डलते, और रैशनल में नेगेटिव नंबर भी डलते हैं दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, one zero three question, what is the additive inverse of minus seven by nineteen. योजक प्रतिलोम क्या होगा? देखो एडिक्टिव इनवर्स या योजक प्रतिलोम होता है वो क्या होता है, जब हम एडिक्टिव इनवर्स क्या होता है, माइनस सेवन प्लस बटा उन्नीस है, इसको हम किससे प्लस करें, ठीक है, हम इसको किससे प्लस करें कि ये क्या बन जाए आपका जीरो बन जाए, क्या बन जाए, जीरो बन जाए। तो किससे प्लस करें, तो हम क्या किससे प्लस कर सकते हैं इसको, सात बटा उन्नीस से जब हम प्लस करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा, जमा माइनस माइनस और ये बन जाएगा जीरो, ठीक है। तो एडिटिव इनवर्स का मतलब होता है कि इस किसी टर्म का एडिटिव इनवर्स पूछा है, अगर आपको पूछा कि पाँच बटा नौ का एडिटिव इनवर्स बताओ, तो आपको इसको ऐसे टर्म से प्लस करना है कि ये जीरो बन जाए। तो इसको हम किससे प्लस करें, तो हम इसको माइनस पाँच बटा नौ से जब प्लस करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा, ठीक है। अगर मैं और सिंपल करके बताऊं, जैसे अगर जैसे यहाँ पाँच बटा नौ है तो इसका एडिटिव इनवर्स हमेशा पाँच बटा निशान चेंज करके यही संख्या निशान करके चेंज करके लिख दो। जैसे यहाँ पाँच बटा नौ है तो यहाँ माइनस पाँच बटा नौ कर दो। जैसे यहाँ सात बटा उन्नीस था तो इसका निशान चेंज कर दो, सात बटा उन्नीस हो जाएगा, एडिटिव इनवर्स आ जाएगा। आगे चलें, अगर आप किसी, अगला क्वेश्चन है, अगर आप किसी संख्या को एक बटा दो घटाते हैं और इसका परिणाम एक बटा चार से गुणा करने पर एक बटा आठ प्राप्त होता है तो संख्या क्या है। If you subtract एक बटा दो from a number and multiply the result by one by two, you get one by eight, what is the number. देखो क्वेश्चन समझो क्या है, फील लो। अगर हम किसी नंबर को if you subtract one बटा टू फ्रॉम अ नंबर, मान लो कोई नंबर एक्स है, ठीक है, इसमें ऊपर ही लिखता हूँ, अब मान लो कोई नंबर एक्स है, उसको आप सब्ट्रैक्ट करते हो, घटाते हो एक बटा एक बटा टू से, घटा दिया हमने, and multiply the result by one by two, और उसी को हम क्या कर देते हैं, रिजल्ट को मल्टीप्लाई कर देते हैं वन बाय टू से, हमने कर दिया मल्टीप्लाई वन बाय टू से, एंड you get, और आपको प्राप्त क्या होता है एक बटा आठ। तो हम इक्वल टू क्या क्या लिख देंगे, हमें क्या प्राप्त हुआ, इनको सॉल्व करके क्या प्राप्त होगा एक बटा आठ। तो पूछा है कि व्हाट इज़ द नंबर, वो एक्स की वैल्यू पूछ रहे हैं हमें, ठीक है, एक्स की वैल्यू पूछ रहे हैं, हमने एक्स माना था नंबर, तो एक्स की वैल्यू पूछ रहे हैं, तो आप कुछ नहीं करोगे, एक्स एक बटा दो, ठीक है, पहले जो गुणा में है उसे परे ले जाओ, एक बटा आठ है ना, इसे परे ले जाओगे तो ये क्या चल जाएगा, नीचे भाग में चल जाएगा, और उसके बाद ये पलट के क्या हो जाएगा दो बटा एक, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा। <clears throat> इसको काट दो, एक बटा चार आ गया आपके पास, क्या आ गया एक बटा चार। अब आप एक बटा चार आ गया, अब आप इसको प्लस वाले को इक्वल टू के परे ले जाओ, जब ये प्लस वाला इधर जाएगा तो ये क्या हो जाए, माइनस वाला इधर जाएगा तो ये प्लस में बन जाएगा एक बटा दो, ठीक है, एक बटा दो। तो हमारे पास क्या बचता है, x one by four plus one by two. इसे सॉल्व करेंगे, एलसीएम लेंगे इसका, इसका एलसीएम आएगा चार, चार को इससे डिवाइड करेंगे एक, एक की गुणा इससे करेंगे तो एक आ गया, प्लस दो को डिवाइड करेंगे चार से दो आ गया, दो की गुणा एक से करेंगे दो आ गया, तो इसका आ गया प्लस करके इनको तीन बटा चार आंसर। दोस्तों इसका आंसर आ गया वन जीरो फोर का आंसर आ गया three by four A answer. आगे की तरफ बढ़ते हैं, ज़्यादा लंबी ना बने ये वीडियो, यही मेरी इच्छा रहेगी, परंतु आपको समझाना भी जरूरी है। और जिनको लगता है कि बहुत स्लो चला है वो इसे one, one point five x या टू एक्स में देख सकते हैं, जिन्हें ईजी लग रहे हैं क्वेश्चन। वीडियो पूरी देखें, क्योंकि कई क्वेश्चन ऐसे फंसते हैं पेपर में, आपको वहाँ पे सोचना पड़ जाता है और आप कर नहीं पाते, ठीक है। कई बार ईजी ट्रिक मिल जाती है कहीं। तो देखो ये क्वेश्चन क्या है, इसमें एक्स की वैल्यू निकालने को बोली है। ये क्वेश्चन आपको, ये सेम टू सेम क्वेश्चन आपको नवंबर 2023 में भी आया है। मैक्सिमम मैथ के क्वेश्चन तो उन्होंने रिपीट करके नवंबर 2023 में दे दिए हैं आपको। एक्स बाय टू इधर आएगा, इधर एक्स, एक्स बाय थ्री को माइनस के इधर ले आओ, इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड को ले आओ, और ये चेंज साइन, साइन का निशान का साइन चेंज हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, equal to one by four इधर ही है, इसको वन बाय फाइव को इक्वल टू के परे ले जाओ राइट हैंड साइड को, तो ये प्लस में हो जाएगा वन बाय फाइव, क्योंकि माइनस में था तो तरह होकर चेंज हो गया। इसका एलसीएम आ जाएगा छः, दो को डिवाइड करो छः से तीन आ गया, तीन की गुणा करो एक्स से तो तीन एक्स आ गया, इसी तरीके से ये टू एक्स आ गया। इनका एलसीएम आ गया बीस, फोर की डिवाइड करो बीस से पाँच आ गया, पाँच की गुणा करी वन से तो पाँच एकम पाँच, और उसी तरीके से ये आ गया चार, ठीक है। Three x minus two x आ गया एक्स बटे सिक्स और इक्वल टू पाँच प्लस चार आ गया नौ, नौ बटे बीस, तो आ गया आपके पास एक्स बटे एक्स डिवाइड बाय सिक्स और नौ बाय ट्वेंटी। एक्स ए छः डिवाइड इन डिवाइड में है तो इंटू में चल जाएगा इस तरफ को, इस तरह से एक खत्म हो जाएगा यहाँ से, तो आ जाएगा आपका नौ, तो आ गया दो को काट दिया दो ढाई बी और दो तीन छः, इन दोनों की गुणा की नौ तीन सताईस, सताईस बटे दस, सताईस बटे दस आपका आंसर आ गया बी आंसर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसमें पूछा है कि A x equal to B Y plus equal to C Z and A B C one है, तो value of X Y Y Z and Z X बताओ। तो कुछ नहीं करना दोस्तों, देखो कोई नंबर ही इक्वल है, कोई नंबर है, तीनों नंबर ही इक्वल है, A X equal to B Y equal to C Z, ये इक्वल है, तो हम इसको किसी कांस्टेंट, अब अगर ये तीनों इक्वल है तो मतलब इनका क्या है, अगर मैं इसको एक मानूँ तो तीनों में ही एक आएगा, दो मानूँ तो तीनों ही दो आएंगे, इसी तरीके से आएंगे, ठीक है। तो अगर मैं इनको के मान लेता हूँ, कोई भी के का मतलब कोई भी कांस्टेंट टर्म है, तो पहले मैं ए एक्स को के के इक्वल रखता हूँ, देखो, देखो ए, अब मैं क्या करूँगा, मैं ए वाले को फ्री करने की कोशिश करूँगा, तो मैं इसको वन बाय एक्स से डिवाइड कर दूंगा दोनों साइड, ठीक है। वन बाय एक्स को डिवाइड कर दूंगा तो यह आ जाएगा A is equal to one by x. देखो फिर से आराम से बताता हूँ आपको, आप क्या करोगे, A x is equal to K के इक्वल मान लो। अब ए एक्स को कर दो वन बाय एक्स से, इसकी पावर वन बाय एक्स कर दो और के की पावर क्या कर दो, वन बाय एक्स कर दो, ठीक है। ए एक्स से एक्स कट जाएगा, निशान चेंज कर ले, पेन चेंज कर ले, एक्स से एक्स कट जाएगा तो ए की वैल्यू क्या आएगी आपके पास, के बाय वन बाय एक्स आएगी। के की वैल्यू क्या आएगी, ए की वैल्यू क्या आएगी, के बाय वन बाय एक्स। इसी तरीके से सिमिलर टू सिमिलर ए की वैल्यू आएगी आपके पास के वन बाय एक्स, बी की वैल्यू आएगी आपके पास के वन बाय वाई और सी की वैल्यू आएगी के वन बाय जेड, ठीक है। अब आप जब इसको ए बी सी में डालोगे, जब आप ए बी सी सी में डालोगे इसको, तो क्या आएगा, K one by x into K one by Y into K one by Z is equal to one के बराबर है ये, ठीक है। जो जब बेस सेम होते हैं तो ऊपर वाले टर्म क्या हो जाते हैं, एडिशन में आ जाते हैं। तो K is equal to one by x plus one by Y plus one by Z is equal to one, ठीक है। अब दोस्तों जो के है one by x plus one by Y plus one by Z, और जो वन है उसको आप लिख सकते हैं के की पावर, के की पावर ज़ीरो, क्योंकि किसी की पावर ज़ीरो होती है तो वो वन ही होता है, किसी की पावर भी ज़ीरो होती है तो वन ही होता है। तो हमारे पास क्या आया था, देखिए इस तरीके से आया हमारे पास के, हमने बाहर ले लिया था, सॉरी क्या था के, हाँ K one by x plus one by Y plus one by Z, ठीक है। क्योंकि बेस इक्वल था तो हमने पावर गेट एडिड कर दी, जब base are equal then power get added. जब आधार सेम होता है तो उसका जो पावर होती है वो जमा हो जाती है दोस्तों। तो ये कर लिया। और इस तरफ क्या था, वन, वन को हम कैसे लिख सकते हैं, के की पावर ज़ीरो, किसी की पावर ज़ीरो होती है तो वो वन नहीं आता है, तो हमने इस तरीके से लिख दिया, के से के काट दिया आपने, बेस काट दिए, तो ये बचा one by x plus one by Y plus one by Z is equal to zero, ठीक है। क्या आ गया, one by x one by Y plus one by Z, इसका एलसीएम ले लो तो आ जाएगा एक्स वाई जेड, ठीक है। अब एक्स से जब आप एक्स वाई जेड को आप एक्स से काटोगे तो वाई जेड बचेगा, वाई जेड की गुणा वन से करोगे तो वाई जेड, ठीक है। इसी तरह वाई आ जाएगा आपका एक्स जेड, इसी तरह X Y equal to zero. जब आप एक्स वाई जेड इधर को ले जाओगे तो ये जीरो बन जाएगा, तो एक्स वाई जेड आपका खत्म हो जाएगा। तो आपके पास इसकी वैल्यू क्या आ गई, X Y Z, X Z X Y Y Z की वैल्यू आ गया होगा जीरो। क्यों? क्योंकि जब आप इसको इधर ले जाओगे, जीरो को किसी के साथ भी गुणा करोगे तो वो जीरो ही बन जाता है। तो वाई जेड, जेड एक्स और एक्स वाई की वैल्यू आ गई आपका जीरो। कितनी आ गई, इसका आंसर होगा जीरो, ए आंसर। आगे बढ़ते हैं, ए एम, देखो ये एक्सपेंशन, एक्सपेंशनल फंक्शन का, एक्सपेंशन का फॉर्मूला होता है, ये भी आपका नवंबर 2000 में आया था क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन रिपीटेड है maximum. A M A N 2023 में आया था, नवंबर 2023 में। तो इसका फॉर्मूला सीधा होता है, जब इस तरीके से होता है तो A M N, M A की पावर एम माइनस एन, ठीक है। तो ये ए इसका आंसर होगा। एक फॉर्मूला है, सिंपल फॉर्मूला है ये, क्वेश्चन भी क्या बोलूँ। In a pie chart the time spent by a child during a day is given, what proportion of the time for hour spent is sleeping. देखो ये पूछ रहा है कि एक चार्ट में आपको टाइम बताया कि किस टाइम बच्चा क्या करता है, और इसमें पूछा है कि कितना टाइम वो सोता है, ठीक है। तो टोटल देखो कितने घंटे हैं, चार ये घंटे, आठ घंटे, बारह घंटे, तीन पंद्रह घंटे, तीन अठारह घंटे और छः चौबीस घंटे, पूरे चौबीस घंटे दिए हैं। और चौबीस घंटे में से आठ घंटे सोता है, तो आठ घंटे सोता है, टोटल कितने घंटे हैं, चौबीस, तो आठ तीन चौबीस, तो एक बटा तीन घंटे वो क्या करता है, सोता है दोस्तों। एक बटा तीन घंटे क्या है वो सोता है। इसका आंसर है बी। आगे बढ़े, regular polygon whose each exterior angle has a measure of पैंतालीस degree, what is the number of side on a regular polygon. अगर रेगुलर पॉलीगन का आपको इस तरह क्वेश्चन आता है और रेगुलर पॉलीगन में आपको एक्सटीरियर एंगल दिया है तो उसका फॉर्मूला होता है साइड नंबर ऑफ साइड निकालने का, एन, एन मतलब नंबर ऑफ साइड तीन सौ साठ बटा थीटा, ठीक है। तीन सौ साठ थीटा कितना है, पैंतालीस डिग्री दिया है, पैंतालीस से तीन सौ साठ काटोगे तो आ जाएगा आठ, आ जाएगा आठ, इसका आंसर है डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब आ जाता है how many natural number are between तीन का स्क्वायर एंड चार का स्क्वायर, कितनी प्राकृतिक संख्या होती है तीन का वर्ग और चार के वर्ग के बीच। तो देखो तीन का वर्ग होता है नौ और चार का वर्ग होता है सोलह, इनके बीच कितनी आती है, छः टर्म्स आती है, छः, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, छः टर्म। अगला देखते हैं the collection of numbers six eight and Z as Pythagoras triplet, then third, third number पूछा है इन्होंने, एक्स का मान क्या होगा। देखो जब ट्रिपलेट होती है दी हुई तो ट्रिपलेट का मतलब होता है, पाइथागोरस ट्रिपलेट का मतलब होता है कि छिका छिका छत्तीस, आठी आठी चौंठ, ये किसके बराबर आना चाहिए, तीसरे के नंबर के बराबर आना चाहिए सौ। तो सौ का स्क्वायर वर, स्क्वायर रूट क्या होता है, टेन, ठीक है। ये ट्रिपलेट होती है, याद करनी पड़ती है, पाइथागोरस से निकलती है ये, ठीक है। अगर मैं आपको इसे यहाँ एक्सप्लेन करने लग जाऊँ तो बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए याद रखें कि ऐसे पाइथागोरस जो अभी मैंने आपको पाइथागोरस पीछे पढ़ाया था, पाइथागोरस, उसमें क्या होता है, इनका और इनका स्क्वायर इसके बराबर होता है, ठीक है। तो वही चीज़ है यहाँ, मान लो ये छः है, ये आठ है, छिका छिका छत्तीस, आठी आठी चौंठ, ये किसके बराबर होगा, दस के बराबर होगा, ठीक है। इसका आंसर होगा दस।
देखो दोस्तों क्वेश्चन क्या है, which smallest number show be divisible by six ten fifteen and be perfect square. अच्छा, ऐसा कौन सा नंबर है, ठीक है, which number, which smallest number show be divisible by six nine and fifteen and the perfect square. ऐसा कौन सा नंबर है कि जो परफेक्ट नंबर, परफेक्ट स्क्वायर पूछ रहे हैं, जो छः नौ और पंद्रह तीनों से डिवाइड हो जाएगा। इसके लिए हमें prime factorisation method, prime factorisation method से सॉल्व करेंगे दोस्तों इसे। छः नौ और पंद्रह को इस तरीके से पहले हम दो से करेंगे, दो तीन पे जाता है, दो तीन छः होते हैं, नाइन पे नहीं, नाइन से नहीं कर, नाइन भी नहीं करता दो से, और पंद्रह भी नहीं करता, उसका तीन से कट जाता है, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तीन पाँच पंद्रह, अब आ जाएगा तीन, तीन एकम तीन पाँच, पाँच एकम पाँच, ये आ गया दो तीन तीन पाँच आ गया। क्या आ गया बस दो तीन तीन पाँच। अब परफेक्ट स्क्वायर के लिए क्या होगा दोस्तों, परफेक्ट स्क्वायर में हम क्या कहें, दो दो के पेयर बनाएंगे। इसमें तीन का तो बन गया दो का पेयर, परंतु दोस्तों पाँच के लिए एक, पाँच का पेयर बनने के लिए एक पाँच कम है और दो का पेयर बन, दो का पेयर बनने के लिए भी एक दो कम है। तो हम क्या करेंगे, इनको गुणा कर देंगे इसके साथ, दो और पाँच को, ठीक है। तो क्या है, तुम्हारे पास ये भी दो का पेयर बन जाएगा पाँच का, तीन का भी पाँच का पेयर बनेगा और दो का भी दो का पेयर अपना बन जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या था, अ, दो दूनी चार, गुना कर दो उनको, तीन चार तीन बारह, बारह दो बारह तीन आठ, पाँच पाँच पच्चीस, ठीक है, पाँच पाँच पच्चीस और पच्चीस दूना पचास, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस चौके सौ, सौ नाइन नौ सौ। तो क्या नंबर आ गया, इन सबको आपस में गुणा करने पर क्या आ गया, नौ सौ। तो नौ सौ वो नंबर है जो नौ छः नौ और पंद्रह सौ पंद्रह से डिवाइड हो जाएगा और एक परफेक्ट स्क्वायर है नौ सौ, ठीक है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन है, by which smallest natural number should the number five three two four zero be divided so that the quotient is perfect cube. देखो दोस्तों ये भी स्क्वायर का क्वेश्चन है, क्यूब का क्वेश्चन है, ये भी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से ही होगा। इसमें क्या पूछ रहा है कि ऐसा नंबर बताओ जिसको natural number should be the number five three two four zero be divided so that the quotient be perfect square. ऐसा नंबर बताओ कि हम इसको उस नंबर से डिवाइड करें और ये जो हमारे पास जो नंबर, जो हमारे पास आए नंबर वो क्या है, परफेक्ट क्यूब के रूप में आए, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, देखो five three two four zero को हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड सॉल्व करेंगे। कैसे, इसको सॉल्व करो दो से, दो दूनी चार, एक हासिल गए आगे, दो छः के बारह, दो छः के बारह, दो छः के बारह, दो दूनी चार, जीरो आ गया। देखो दो से करेंगे फिर से दो एकम दो, दो तीन छः, दो तीन छः, दो एकम दो, जीरो आ गया। दो छः के बारह, दो छः के बारह, दो पाँच दस, दो पाँच दस आ गया। ठीक है, अब देखो इस एक इससे करेंगे पाँच पाँच दस, दस छः सोलह, छः बाईस, पाँच से जाएगा ये, पाँच से पाँच एकम पाँच, आगे पाँच तेम पंद्रह, पाँच तेम पंद्रह, पाँच एकम तेरह सौ इकतीस आ गया। ठीक है, अब ये तेरह सौ इकतीस पाँच से भी नहीं जाएगा, सात से भी नहीं जाएगा, ग्यारह से देखो से ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस। ठीक है, इसे हम यहाँ कर लेते हैं आगे कंटिन्यू, तेरह सौ इकतीस, ठीक है, ग्यारह से ले जाओ से, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस और एक बच गया ग्यारह एकम, ठीक है, तो ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, ग्यारह एकम ग्यारह। देखो हमारे पास क्या आया, देखो अब क्यूब है तो क्यूब में हम तीन तीन के पेयर बनाएंगे, क्यूब में स्क्वायर में बनाते हैं दो दो के पेयर और क्यूब में बनाते हैं तीन तीन के पेयर। तो यहाँ पे बनाए तीन, दो का पेयर अपना बन गया, ठीक है, और इसे वाला काट दीजिए, यहाँ तीन का भी अपना एक पेयर बन गया, परंतु क्या रहा, पाँच का अपना पेयर नहीं बना। तो अगर पाँच का अपना पेयर नहीं बना मतलब हम इसको पाँच से डिवाइड करेंगे, किससे करेंगे, पाँच से डिवाइड करेंगे जिसका पेयर नहीं बना। तो जब हम इसको पाँच से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये परफेक्ट क्यूब के रूप में आ जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर होगा फाइव। दोस्तों अगर आपको इसका परफेक्ट पूरा कंटेंट चाहिए, अगर आपको लगता है कि मुझे अभी पूरा अ, सही से समझना है पूरा चैप्टर, मेरे को स्क्वायर का चैप्टर पूरा सही समझना है, मुझे क्यूब का चैप्टर सब पूरा डिटेल से समझना है, कि मुझे जड़ से समझना है कि आ कहाँ से रहे, कैसे किया, क्या किया, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखते हैं तो मैं ज़रूर आपके लिए इसका क्या है फ्री में पूरा कंटेंट, उसके बाद आपके यही क्वेश्चन previous year question भी उसमें डालूंगा और एक्सरसाइज भी अलग से डालूंगा जो आप प्रैक्टिस कर सकें। आगे चलते हैं। एन आइटम मार्क्ड एट 840, देखो कोई जो अंकित क्या मूल्य है किसी वस्तु का 840 और आपने बेच दी हो किसमें, सात सौ चौदह रुपये में बेच दी, तो what is the discount percentage, तो कितना डिस्काउंट हुआ। पहले तो आप 840 को 714 से माइनस करो, फिर कितने रुपए का सस्ता पड़ा आपको, तो 840 से जब आप 714 को माइनस करोगे, देखो कितना आ गया, छः दो एक, एक सौ छब्बीस आ गया। ठीक है, तो आपको एक सौ छब्बीस रुपये सस्ता पड़ा। ठीक है, और कितने रुपए की थी वो वस्तु, आठ सौ चालीस रुपये की थी, तो परसेंट निकालो कितना परसेंट सस्ता पड़ा। ठीक है, ऐसे निकालते हैं ना परसेंटेज कि एक सौ छब्बीस का था, एक सौ छब्बीस रुपये सस्ता पड़ा और आठ सौ चालीस का था, ठीक है, और उसको गुणा कर दिया सौ से परसेंटेज निकालने के लिए, तो जीरो से इस जीरो से इस जीरो काट दो, दो से दो, दो, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो छः के बारह, दो तीन छः, सात छः के बयालीस, सात नौ तिरेठ, तीन दूना छः, तीन त्याग नौ, तो आ गया तीस, ये दस यहाँ था ना, तीन इंटू दस, यहाँ सौ का दस भी बचा था, और बटा दो, दो पाँच दस, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह परसेंट आपको क्या पड़ा, सस्ता पड़ा। आगे बढ़ते हैं। What will be the height of the cylinder whose radius is 7 centimeter and the total surface area is 968? ये पूछ रहा है कि हाइट बताओ सिलेंडर की जिसका टोटल सरफेस एरिया 968 सेंटीमीटर। तो आपको टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है सिलेंडर के, two pi R R plus H, ये होता है फॉर्मूला। और ये टोटल सरफेस एरिया का होता है। और टोटल सरफेस एरिया आपका कितना दिया है, ये दिया है 968। टू बाईस बटे सात डाल दो पाई की जगह, आर क्या है, रेडियस कितना है सात, सात plus H, nine six eight. ये बहुत रिपीटेड क्वेश्चन आता है ये, बल्कि नॉन मेडिकल में भी रिपीट होता है। ये जो क्वेश्चन है नॉन मेडिकल जो जो MATHS SECTION आता है उसमें भी बहुत रिपीट होता है क्वेश्चन, बहुत रिपीट। इसे रट लीजिए। देखो अब क्या करोगे आप, जो गुणा में है बाई दो को, दो को ले जाओ परे को, बाई बटा सात को ले जाओ इक्वल टू के परे को। पहले इस सात से सात काट दो, इस सात से ये सात काट दो, कट गया, चौंतालीस बचा, इस चौंतालीस को परे ले जाओ, सेवन प्लस एच यहाँ गुणा में है तो ये चल जाएगा nine six eight by forty four, इस तरीके से चल गया। ठीक है, अब देखो कि फोर्टी फोर से ये किससे कटेगा, ठीक है, तो ये कट जाएगा आपका दो बाईस आ गया, दो चौके आठ, दो आठ सोलह, दो चौके आठ, ठीक है, दो चार सौ चौरासी आया इधर आपके पास, बाईस एकम बाईस, बाईस दूना चौवालीस, चौतालीस, चार हासिल आगे चल गया, बाईस दूना चौतालीस, तो ये आ गया आपके पास बाईस। ठीक है, तो आपके पास क्या बचा, seven plus H is equal to बाईस, एच इधर रखो, सेवन को पर ले जाओ तो आ गया बाईस माइनस सेवन और आ गया पंद्रह। आंसर कितना आ गया पंद्रह। अगर आपको क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा तो इसे रिपीट में देखो, क्वेश्चन मैंने हर चीज़ बताई है, आपको समझ जरूर आएगा, परंतु अगर कहीं मिस हो रहा है तो एक बार इसको रिपीट में देखो। अगला क्वेश्चन क्या है, देखो दोस्तों, ये क्वेश्चन है तीन की पावर जीरो भाग चार की पावर वन। देखो तीन की पावर जीरो चार की पावर वन इंटू दो की पावर दो का मतलब दो गुणा दो चार। अब देखो मैंने बताया था आपको तीन की पावर किसी की पावर जीरो होती है तो वो किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। मैंने पीछे बताया था अभी आप क्वेश्चन में, तो ये वन हो जाएगा, चार इंटू चार, चार से चार कट जाएगा, ये आ जाएगा आपका आंसर एक। ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा एक, जो कि ऑप्शन में नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन गलत था, इसमें सबको ग्रेस मार्क्स मिला है दोस्तों। ये एक्चुअल में क्वेश्चन होना चाहिए था थ्री की पावर फोर चार की पावर माइनस वन इंटू चार, इस तरीके से। ठीक है, तो चार की पावर जब चार माइनस वन है तो ये ऊपर जाता, देखो इस तरीके से तीन की पावर जीरो तो वन हो जाता, इंटू जब चार की पावर माइनस वन है ना तो ये ऊपर जाता, तो ये ऊपर जाके प्लस का बन जाता, इसका मतलब होता है ऊपर जाके चार चार बन जाता। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन होना था।
आई थिंक इसी तरीके से कुछ क्वेश्चन होना था। चार इसमें क्वेश्चन गलत है दोस्तों, पर मैंने आपको एग्जैक्ट बता दिया, इसमें सबको ग्रेस मार्क्स मिला था। अब मुझे एग्जैक्ट क्वेश्चन याद नहीं है कि क्वेश्चन था क्या, पर इसी तरीके से था कुछ क्वेश्चन। या आई थिंक ये माइनस था इधर बीच में, ये माइनस था, इन्होंने भाग लिख दिया कुछ इस तरीके से गलत था इन्होंने क्वेश्चन किया हुआ, मुझे याद नहीं क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, six pipe are required to fill a tank one hour twenty minutes, how long will it take only five pipes of the same type are used. तो ये पूछ रहा है कि छः पाइपें दी है required to fill a tank one hour twenty minute, मतलब अस्सी मिनट में क्या है, एक घंटे होते हैं साठ मिनट और बीस मिनट और लिए तो अस्सी मिनट हो गए, तो छः पाइपों ने भरने, ये प्रोपोर्शन का क्वेश्चन है, ठीक है, प्रोपोर्शन का क्वेश्चन है। यह है इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन का। क्या इन प्रोपोर्शन क्या होता है, डायरेक्ट प्रोपोर्शन और इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन होता है। डायरेक्ट प्रोपोर्शन में क्या होता है, जब कोई चीज़ बढ़ती है तो दूसरी चीज़, उस चीज़ को वैल्यू बढ़ाने पे उसका रेट भी बढ़ जाता है इस तरीके से। और इनडायरेक्ट का होता है कि एक चीज़ बढ़ रही है, ठीक है, परंतु दूसरी क्या है, अगर हम बढ़ाते हैं तो दूसरी चीज़ घट जाती है। कैसे समझो, इस क्वेश्चन समझाता हूँ। यह इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन का क्वेश्चन, इसमें क्या है, छः पाइप है, फिल करना है टैंक, छः पाइपें ले रही है टैंक भरने को कितना, एक अस्सी मिनट, ठीक है। अब देखो पांच पाइपें कितना लेगी, पांच पाइपें कितना लेगी, देखो यहाँ क्या है, पाइपें की वैल्यू संख्या घट गई, पाइप की संख्या घट गई, ठीक है, परंतु समय क्या है, समय बढ़ जाएगा इसमें, और समय बढ़ जाएगा इसमें, पाइप तो घट जाएगी परंतु समय बढ़ जाएगा इसमें, क्यों, क्योंकि जितनी कम पाइप है उतना ज़्यादा समय लगेगा, ठीक है। जहाँ ऐसी चीज़ होती है कि कुछ कुछ चीज़ घटाने पर दूसरी चीज़ बढ़ जाती है तो वो होता है इनडायरेक्ट का। परंतु अगर यहाँ ऐसा होता ना, जैसे कि एक बुक का कीमत है बीस रुपये, ठीक है, और दो बुक की कीमत हो गई चालीस रुपये, ठीक है, एक बुक की कीमत बीस रुपये है और क्वेश्चन होता है कि दो बुक की कीमत कितनी होगी, चालीस, ठीक है, दो बुक की कीमत कितनी होगी, ऑटोमेटिक है कि एक बुक की कीमत, एक किस एक बुक की संख्या बढ़ी तो कीमत भी बढ़ी, ये होता है डायरेक्ट का। परंतु ये क्या है, इसमें एक घटा तो दूसरी चीज़ बढ़ी, या एक बढ़ा तो दूसरी चीज़ घट जाएगी, ठीक है। इसमें क्या होता है डायरेक्ट में, एक बढ़ती है दूसरी बढ़ती है, एक घटती है तो दूसरी भी घटती है। परंतु इनडायरेक्ट में क्या होता है, एक बढ़ती है तो दूसरी घटती है, दूसरी घटती है तो एक बढ़ती है, उल्टा होता है, ठीक है दोस्तों। तो यह है इनडायरेक्ट का क्वेश्चन। तो इनडायरेक्ट के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं हम, six pipe are required to fill a tank, तो सिक्स को कितना टाइम ले रही है, अस्सी मिनट ले रही है, तो अस्सी, छः गुना अस्सी कर देंगे, इक्वल टू ले लेंगे, पाँच पाइपें कितना टाइम लेगी उसको मान लेंगे हम एक्स, टाइम को मान लेंगे एक्स, बस इक्वल टू कर ले, एक्स को इधर रखो, पाँच को इसके नीचे ले जाओ, पाँच इधर ले गए, ठीक है, पाँच यहाँ से इधर ले गए, पाँच से काटा, पाँच एकम पाँच, पाँच छिका तीस, सोलह पाँच अस्सी, सोलह आ गया, ठीक है। तो सोलह, सोलह कम सोलह, सोलह बत्तीस, सोलह तैंतालीस, सोलह चौंसठ, सोलह पाँच अस्सी, सोलह छिके छियानवे, कितना आ गया, सोलह छिके छियानवे मिनट आ गए। एक्स की वैल्यू कितना आ गई, छियानवे मिनट, ठीक है। और छियानवे मिनट का मतलब क्या है, साठ प्लस छत्तीस, मतलब एक घंटा, एक घंटा छियानवे छत्तीस मिनट, एक घंटा छत्तीस मिनट में इसने ये पूरा फिल किया। आगे बढ़ते हैं, A square minus B square का फॉर्मूला पूछा है। A my A square minus B square का फॉर्मूला होता है A minus B A plus B. एक बार माइनस में लिखना है, एक बार प्लस में लिखना है। इसका आंसर है सी। अगला क्वेश्चन देखो, इसमें पूछा है कि 150 percent of a number is 300, what will be the 120 percent of the same number. ठीक है, ये पूछ रहा है किसी नंबर का 150 परसेंट किसी नंबर का 300 है तो उसी नंबर का 120 परसेंट कितना होगा। ठीक है, ऐसे तो इस क्वेश्चन को अंडरस्टैंडिंग के साथ भी किया जा सकता है। मान लो अगर किसी का 150 परसेंट तीन सौ है ना, तो मान लो उसका 50 परसेंट कितना होगा 100, उसका 100 परसेंट कितना, उसका 100 परसेंट कितना होगा 200, और तभी उसका तीन, तीन, एक सौ पचास परसेंट कितना होगा 300। हर 50 परसेंट की वैल्यू कितनी है 100 है, हर, हर 50 परसेंट की वैल्यू 100 है, मतलब हर एक परसेंट की, हर एक परसेंट में कितने नंबर आएंगे दो। ठीक है, दुगना है, 150 गुना दो है 300। ठीक है, तो 120 का 150 को गुणा किससे किया दो से 300, तो 120 का क्या आ जाएगा, गुणा किससे कर दो, दो से कर दो, 140 आ जाएगा, सॉरी 240 आ जाएगा। अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन है तो, परंतु अगर आपको इस तरीके से समझ नहीं आ रहा, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं इसमें 150 परसेंट ऑफ एक्स इज 300, इस तरीके से एक सौ पचास, एक सौ पचास परसेंट निकालोगे आप किसका, एक सौ पचास परसेंट निकालोगे आप किसका, एक्स का। एक सौ पचास परसेंट निकालने के एक सौ पचास को गुणा डिवाइड करेंगे सौ से, गुणा करेंगे एक्स से, कितना है तीन सौ, एक सौ पचास परसेंट कितना है तीन सौ। इससे एक जीरो से एक जीरो कट देंगे, ठीक है, ये आ गया दस, इसको इसके साथ गुणा करेंगे बच गया तीन हज़ार, पंद्रह इधर बच गया, पंद्रह को इसके नीचे ले आओ, तो एक्स इज इक्वल टू तीन हज़ार बटे पंद्रह, पंद्रह को काट दो, पंद्रह दूना तीस, दो जीरो जीरो, दो सौ आ गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दो सौ, तो मतलब वो नंबर कितना है दो सौ है, कितना है दो सौ। हमारे को क्या निकालना है उस नंबर का, एक सौ बीस परसेंट निकालना है, कितना निकालना है, तो हम लिखेंगे दो, एक सौ बीस परसेंट ऑफ दो सौ, एक सौ बीस परसेंट ऑफ दो सौ फाइंड करना हमारे को। एक सौ बीस इन डिवाइड कर देंगे सौ से परसेंट निकालने के लिए, किसका न, किसका निकालना दो सौ का, सौ दूनी दो से दो आ गया, एक सौ बीस को गुणा करेंगे दो से कितना आ गया दो सौ चालीस। तो नंबर क्या है वो एक सौ बीस परसेंट कितना है उस नंबर का दो सौ चालीस, इसका आंसर है डी। ठीक है दोस्तों, अंडरस्टैंड कीजिए, आगे चलते हैं, वीडियो बहुत लंबी बन गई है।
If the price of milk is increase by पच्चीस percent, how much percent should a family reduce milk consumption so that the expense remain the same as before. तो अगर किसी मिल्क का देखो, मिल्क है जो प्राइस बढ़ गया है मिल्क का पच्चीस परसेंट, ठीक है, मान लो if the price of milk increase by पच्चीस परसेंट, तो मान लो कि सौ रुपये पहले था उसका प्राइस, ठीक है, पच्चीस परसेंट बढ़ा तो मतलब सौ का पच्चीस परसेंट कितना होता है पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस हो गया मिल्क का प्राइस। अब कितना हो गया, दूध का प्राइस कितना हो गया, एक सौ पच्चीस हो गया। तो अगर हमारे को क्या बोल रहे हैं कि उतना ही प्राइस रहना चाहिए, हम दूध उतने ही का ही लाएंगे, दूध हम सौ रुपये का ही लाएंगे, ठीक है, तो हमारे को कितना परसेंट दूध कम मिलेगा अब, ठीक है। पहले तो एक लीटर मिल जाता था, सौ रुपये में मिल जाता, एक लीटर का प्राइस था पहले, ठीक है, सौ रुपये, परंतु अब एक लीटर का प्राइस हो गया एक सौ पच्चीस रुपये, परंतु हमारे को दूध तो हमारे को दूध तो हमारे को सौ रुपये का ही खरीदना है। तो अब बताओ कि हमारे को कितना परसेंट, कितना परसेंट कम दूध मिलेगा, कितना परसेंट कम दूध लेंगे हम वापस उससे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, सौ हमारे को हम लेंगे पच्चीस, पच्चीस, जो पच्चीस रुपये का कम दूध लेंगे हम, ठीक है, पच्चीस रुपये का दूध हम कम लेंगे, तो पच्चीस डिवाइड बाय एक सौ पच्चीस गुणा सौ कर देंगे, पच्चीस पच्चीस पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, बीस, बीस परसेंट आ गया दोस्तों, बीस परसेंट आ गया, कितना आ गया, बीस परसेंट। दोस्तों यहीं ये वीडियो समाप्त होती है। अगर आपको इसका कंटेंट पोर्शन चाहिए, पूरा डिटेल में चाहिए, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। उससे पहले आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, सभी के लिए वहाँ प्लेलिस्ट में कुछ ना कुछ मिलेगा आपको। जेबीटी, नॉन मेडिकल, मेडिकल सबके लिए कोई सब कुछ है, प्लेलिस्टें बनी हुई है, आप देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। चैनल जाने से पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक।